Hello good evening friends welcome back to our YouTube channel health warrior. तो क्या आपके घर वाले भी आपसे परेशान हैं या फिर आपको दिन ब दिन अपने खराटों की वजह से शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है, लेकिन इसके बावजूद भी आपकी समस्या का कोई समाधान नहीं निकल रहा है? तो हम आज आपको ऐसे उपाय बताएँगे जो आपकी इन समस्या का, जो आपको इन समस्याओं से छुटकारा दिला देगा। पहले बात करते हैं कि हम खराटे क्यों लेते हैं। जब हम नींद में होते हैं या फिर हम सोते हैं तो उस टाइम पे जब हम सांस लेते हैं तो वो जो हमारे गर्दन और सिर के पीछे के जो सॉफ्ट टिश्यूज़ होते हैं उनमें कंपन पैदा होता है, जिसकी वजह से हम खराटे लेते हैं। ये सॉफ्ट टिश्यूज़ हमारे नाक के रास्ते टॉन्सिल्स और जो हमारा मुंह होता है उसके ऊपर वाले हिस्से में होते हैं। जब हम सांस लेते हैं, जब हम आराम की पोजीशन में होते हैं तो जो हमारे सॉफ्ट टिश्यूज़ होते हैं वो भी आराम की स्थिति में होते हैं, जिसकी वजह से हमें सांस लेने के लिए प्रेशर का इस्तेमाल करना पड़ता है और इसकी वजह से हमारी सॉफ्ट टिश्यूज़ में वाइब्रेशन होती है जो जिससे हम खराटे लेते हैं। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो हम खराटे लेते हैं आप उनको, आप उनसे छुटकारा कैसे दिला सकते हैं। तो अब मैं आपको ऐसे उपाय बताऊंगी जिसको आप अपनी डेली लाइफ में यूज़ कर सकते हैं फॉर snoring को ख़त्म करने के लिए। तो पहला आता है शराब से दूरी या शराब का इस्तेमाल करना बंद कर दें, क्योंकि जब आप शराब का इस्तेमाल करते हैं तो उसकी वजह से आपके जो टिश्यूज़ होते हैं वो बहुत ज़्यादा रिलैक्सिंग मोड में चले जाते हैं, जिसकी वजह से जो हमारी एयरवे होता है, रेस्पिरेटरी ट्रैक होता है, उसमें वो जो है सिकुड़ जाता है और जो संकरा हो जाता है, जिसकी वजह से सांस लेने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है और इसकी वजह से ही हमारे जो सॉफ्ट टिश्यूज़ होते हैं उनमें वाइब्रेशन होती है और खराटे की आवाज़ आती है। दूसरा आता है एक तरफ लेटें। जब आप सोते हैं तो एक तरफ करवट लेकर सोएं, क्योंकि जो हमारी, जो हमारे नाक और जो हमारी चिन के नीचे के जो टिश्यू होते हैं वो आपके एयरवे में रुकावट पैदा करते हैं, जिसकी वजह से भी आपको snoring हो सकती है। एंड सेकंड आता है कि अगर आपको साइनसिस या आपके नॉस्ट्रिल्स ब्लॉक है तो ध्यान रहे कि अगर आपको कोल्ड या साइनसिस हुआ है तो ऐसे में काफ़ी ज़्यादा सावधानी बरतें। अगर आप रात को सो रहे हैं तो सोने से पहले अच्छे से स्टीम ले लें ताकि आपके दोनों नॉस्ट्रिल्स अच्छे से खुल जाएं और आपको रात को सोने में भी कोई प्रॉब्लम ना हो, ना ही आपको सांस लेने में प्रॉब्लम हो, क्योंकि अगर आपके नॉस्ट्रिल्स ब्लॉक रहेंगे तो ऐसे में भी आपको खराटे आने की ज़्यादा संभावनाएं हो सकती है। एंड नेक्स्ट आता है कि आप स्मोकिंग का जो है इस्तेमाल बंद कर दें, क्योंकि स्मोकिंग से आपके जो लंग्स होते हैं उसमें जो है इफ़ेक्ट पड़ता है, जिसकी वजह से आपको सांस लेने में या फिर आपको ऑक्सीजन की कमी हो सकती है। ये भी एक बहुत बड़ा कारण हो सकता है कि आपको खराटे आ सकते हैं। तो आप अपने धूम्रपान को जो है बंद कर दें ताकि आपको रात को ऐसी परेशानियों का सामना ना करना पड़े। दूसरा, वज़न घटाएँ, क्योंकि जो व्यक्ति अत्यधिक मोटे होते हैं, उनकी मोटे होते हैं वो लोग ज़्यादा खराटे लेते हैं, क्योंकि उनके जो गले के आसपास जो वसा युक्त कोशिकाएँ होती है वो ज़्यादा मात्रा में कलेक्ट हो जाती है, जिसकी वजह से जो थ्रोट का जो पाथ होता है वो सिकुड़ जाता है और खराटे जैसी आवाज़ निकलती है। तो आप वज़न घटाने के लिए डेली एक्सरसाइज कर सकते हैं, जिससे आप, आपका वज़न कम हो जाएगा और आपको जो मोटापे मोटापे की वजह से और बीमारियाँ होती है उनसे भी आपको काफ़ी जो है कम उसका जो है रिस्क कम हो जाएंगे आपको बाकी बीमारियों से भी। एंड नेक्स्ट आता है कि आप अपने जो जो तकिया होता है, जो पिलो होता है, उसके कवर को जो है चेंज करते रहें, क्योंकि अगर आप कवर को चेंज नहीं करते हैं तो उस पर जो है धूल के कण जम जाते हैं, या फिर आपके हेयर जो हेयर फॉल होता है या फिर आपका डैंड्रफ, ये सारी चीज़ें अगर पिलो पे पड़ी होगी तो उसकी वजह से आपको एलर्जिक रिएक्शन हो सकते हैं जो आपके रेस्पिरेशन की क्षमता को कम कर देते हैं, जिसकी वजह से भी आपको रेस्पिरेशन में प्रॉब्लम होगी और आपको खराटे ज़्यादा आने लगेंगे। एंड लास्ट आता है कि आप पानी का अधिक इस्तेमाल करें, क्योंकि जब आप पानी का इस्तेमाल नहीं करते हैं तो ऐसे में जो आपके रेस्पिरेशन और जो आपके नाक की जो नली होती है उसमें जो नमी है वो सूख जाती है, जिसकी वजह से जो है आपको खराटे की आवाज़ या फिर खराटे की जो साउंड होती है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ऐसे में आप जो है पानी का भरपूर मात्रा में इस्तेमाल करें और जैसे कि आप जानते हैं कि पानी आपकी हेल्थ के लिए भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है, क्योंकि हमारी जो बॉडी है उसमें 75 परसेंट वाटर होता है। तो ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिए और अपनी हेल्थ का अच्छे से ख्याल रखें। तो ये कुछ टिप्स थे जिससे आप खराटे से छुटकारा पा सकते हैं। तो इन्हें अपनी लाइफ में ज़रूर ऐड करें, इससे आपको रिज़ल्ट जो है कुछ दिनों में शो होने लगेंगे। तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को जल्दी से जाके सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और वीडियो पे कमेंट करना ना भूलें कि आपको नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक पे चाहिए। और साथ ही आपको हेल्थ से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए मैं एंड स्क्रीन पे अपनी प्लेलिस्ट ऐड कर दूंगी, उसमें आप हेल्थ से रिलेटेड सारी वीडियोस देख सकते हैं। Thank you.